नमस्कार मैं हूँ वसीम अकरम और आप इस वक्त देखने हैं मेरे साथ CIB इंडिया निउस राम बारात को देखने में लोगों का दिखा काफी उच्छा राम लीला कमेटी ने जगा जगा राम बारात का किया स्वागत आपको बता दें कि अलीगड के गुरई में आज से पहले भी राम बारात निकला करती थी लेकिन सभी लोगों का मानना है कि इस बार राम बारात बड़ी ही धुमदाम से निकाली गई है राम बारात में निकाली गई जगा कि पहले से ज़्यादा और आकशक है और अलग-अलग ज़ाकियों ने सब का मन मोह लिया है आपको बता दें कि इस राम बारात को शुरू हुए लगभग 22 साल हो चुके है इस बाबत जब लोगों से पूछा गया तो उन्होंने बताया कि श्री हर परसाद पुजारी महरात जी ने शुरू कराय थी राम लीला वही राम लीला का मंचन यहां की छेत्री जनता आपस में सहियो करके इस कारिक्रम को एक देवार के रूप में मनादी चली आ रही है यह राम लीला का मंचन हिंदू आस्था का प्रतीग है इसलिए इस कारिक्रम को काफी हरसोलास के साथ मनाय जाता है इसे मानों का ये तो पर रूप में इसरा मिनाता है याशे। आपने पास साथ मैं इसलिए इस वीजे को का आपने पास। अलिसे मारी अच्छ नाम पुछ नहीं है, तक नहीं हैंगे तक नहीं हिए पर सब्सक्राइब को दुए आपके रामिला कमेंट्री का में सदस्य हूँ, और हमारी कलाकार कमेंटी की पीचे में बहुती सामंजस है, और तसली से हमारा संपी जानता है, इसके पार रेश्टेस है है प्रहारी गप्राविलें की nectar है। यह बहुत पुराणी परंपच को चिरन की और हम इस नीम को चमाके गए है और हम अपनी चौह बाजीों की तरब से इस नीला के मानी सव्सक्राव्त है। ये रामबराद हमारी करी 22-22 साल होगे और बिवर्षता पुलिश करती है और काउंबाले सब सहयो करते हैं और बड़ी धुम्दान से रामबराद का वहाँबाले स्वाकत करते हैं और निकालते हैं हम लोग हर पास यह हम जो है चार-फास पार्टी बेंट बाजे होते हैं पहार से पार्टी यह कुछ गाउं को एकलाका रहे हैं और सभी एकत्र होके गाउं में प्रक्रमा देते हैं रामबराद का जो सागत है जगे-जगे होता है और बड़ी सांती फूलक वस्ता की जाती है मेरा नम एक्स सर्विस सुवधार ओंपर का सर्मा मैं आर्मी से रिटायर हूँ गाउं मालों ने चुनके मुझे इस पत के लिए बनाया है मैं इस कार्ण को यता इस्तान से और सुचोतर रुख से गाउं वाले के सहयोग से और कमेटी के सहयोग से करना हूँ आपके पास पत कुन जा है पत मेरे पास अद्यक्ष है